श्री शिवाय नमस्तेभ्यम दोस्तों, भगवान शिव जी आपकी हर मनोकामना पूरी करें, इसी कामना के साथ आज का वीडियो हम शुरू करेंगे। दोस्तों, आज इस वीडियो में बहुत ही विस्तार से बात करने वाले हैं कि साल 2024 में सावन पुत्रदा एकादशी किस दिन मनाई जा रही है। साथ ही साथ बात करने वाले हैं कि एकादशी तिथि कब प्रारंभ हो रही है, कब समाप्त हो रही है, पुत्रदा एकादशी का क्या महत्व होने वाला है और पूजा विधि भी आपसे जो है वो शेयर करने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा ध्यान से अंत तक सुनिएगा। वीडियो पसंद आ जाए तो वीडियो को एक छोटा सा लाइक कर दीजिएगा और अपने ही चैनल को जोर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों। तो चलिए जान लेते हैं कि सावन पुत्रदा एकादशी किस दिन मनाई जा रही है साल 2024 में। सभी एकादशियों की तरह श्रावण पुत्रदा एकादशी भी भगवान विष्णु को पूरी तरह से समर्पित है और इस एकादशी का व्रत पति पत्नी दोनों मिलकर पुत्र प्राप्ति के लिए रखते हैं। यह दिन विशेष रूप से वैष्णवों के लिए शुभ होता है, जो भगवान विष्णु के अनुयायी हैं। पुत्रदा शब्द का अर्थ है पुत्रों को देने वाली और इसलिए ऐसा माना जाता है कि श्रावण मास में पुत्रदा एकादशी व्रत रखने से पुत्र रत्न की प्राप्ति होती है या फिर पुत्र प्राप्ति की इच्छा पूरी होती है। श्रावण पुत्रदा एकादशी पूरे भारत में बड़े उत्साह के साथ मनाई जाती है। दोस्तों, समाज में बेटे का होना बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। मैं यहाँ पर ये नहीं कह रही हूँ कि बेटियाँ बेटों के बराबर नहीं होती हैं। आज के समय में बेटा बेटी दोनों बराबर हैं। दोनों ही अपने माता पिता की देखभाल करने के लिए उन्हें सक्षम होना चाहिए, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं हर एक परिवार में एक बेटे का होना आवश्यक माना जाता है। एक परिवार को पूरा करने के लिए बेटी और बेटे दोनों का होना बहुत आवश्यक है। क्योंकि कई लोगों का मानना होता है कि बुढ़ापे में अपने माता पिता की देखभाल करता है पुत्र, यहाँ तक कि श्राद्ध पूर्वजों का संस्कार भी केवल पुरुष संतान द्वारा ही किया जा सकता है, ताकि अपने मृत पूर्वजों को शांति प्रदान की जा सके। हिंदू धर्म में मनाई जाने वाली 26 एकादशियों में प्रत्येक का अपना विशिष्ट उद्देश्य होता है। श्रावण शुक्ल पक्ष के दौरान पड़ने वाली एकादशी में निसंतान दंपत्ति को पुत्र संतान प्रदान करने की शक्ति होती है। केवल दो एकादशियां ही ऐसी हैं जो पुत्र प्रदान करने वाली हैं, जिसमें से एक पौष पुत्रदा एकादशी है और दूसरी श्रावण पुत्रदा एकादशी। तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं कि श्रावण माह की पुत्रदा एकादशी की तिथि कब प्रारंभ हो रही है और कब समाप्त हो रही है। तो दोस्तों, पुत्रदा एकादशी की तिथि प्रारंभ हो रही है 15 अगस्त साल 2024 को सुबह दस बजकर सत्ताईस मिनट पर। वहीं इसकी समाप्ति 16 अगस्त साल 2024 को सुबह नौ बजकर चालीस मिनट पर हो रही है। तो साल 2024 में श्रावण पुत्रदा एकादशी का जो व्रत रखा जाएगा वो उदया तिथि के हिसाब से 16 अगस्त दिन शुक्रवार साल 2024 को रखा जाएगा। दोस्तों।
तो चलिए दोस्तों, आपको पुत्रदा एकादशी की पूजा विधि बतला देते हैं। व्रती को एकादशी व्रत वाले दिन सुबह जल्दी उठना चाहिए। दैनिक क्रियाओं से निवृत्त होकर स्नान आदि करके स्वच्छ वस्त्र धारण करने चाहिए। मंदिर में थोड़ी सी साफ सफाई करनी चाहिए। मूर्तियों को स्नान आदि कराना चाहिए। पंचामृत से भी स्नान आदि कराना चाहिए। भगवान हरि विष्णु की पूजा के साथ साथ माता लक्ष्मी की, की भी पूजा अच्छी तरह से करनी चाहिए। व्रत का संकल्प अवश्य लेना चाहिए। भगवान हरि विष्णु को पीले फूल और भोग अवश्य अर्पित करना चाहिए। भोग में तुलसी दल अवश्य शामिल करना चाहिए। फिर अच्छे से पूजा पाठ करने के बाद आरती वगैरह करके फिर पूजा को समाप्त करना चाहिए। तो दोस्तों, आपको श्रावण पुत्रदा एकादशी का पारण का सही समय भी बतला देते हैं। तो श्रावण पुत्रदा एकादशी साल 2024 में पारण का समय 17 अगस्त दिन शनिवार को सुबह छह बजकर आठ मिनट से सुबह आठ बजकर छह मिनट तक रहने वाला है। आप इस समय को ध्यान में रखते हुए श्रावण पुत्रदा एकादशी का पारण कर सकते हैं। तो दोस्तों, श्रावण पुत्रदा एकादशी की यहाँ पर संपूर्ण जानकारी मैंने आपको दे दी है। आशा करती हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है दोस्तों तो वीडियो को एक छोटा सा लाइक कर दीजिएगा। आपका एक छोटा सा लाइक हमें प्रेरित करता है और भी अच्छे अच्छे वीडियो बनाने के लिए। बहुत जल्द मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। धन्यवाद दोस्तों।